नमस्कार, Bihari Media में आप सबों का स्वागत है। मैं हूँ शिवांगी। तो चलिए जानते हैं आज की कुछ बड़ी खबरों को विस्तार से।
पटना में आज नहीं होगी बारिश, दोपहर बाद सताएगी गर्मी, दिन भर आते जाते रहेंगे बादल, दो से तीन डिग्री तक बढ़ सकता है टेम्परेचर। पटना समेत पूरे प्रदेश में मानसून अब खत्म होने लगा है। इस वजह से शनिवार को दिन भर रुक रुक कर बादल आते जाते रहेंगे, बाकी समय धूप खिली रहेगी। मौसम विभाग के अनुसार पटना में गर्मी रहेगी, सुबह में कुछ देर के लिए बादल छाए रहेंगे। दोपहर के बाद तापमान में दो से तीन डिग्री की बढ़ोतरी दर्ज की जाएगी। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार दोपहर के बाद लोगों को गर्मी सताएगी। पेपर लीक मामले में अब तक 150 लोग गिरफ्तार। सिपाही भर्ती परीक्षा ईओयू ने टेक ओवर किया केस, अलग अलग जिलों में चौहत्तर एफआईआर दर्ज। सिपाही भर्ती पेपर लीक मामले में विभिन्न जिलों से अब तक 150 लोगों की गिरफ्तारी हुई है। बिहार पुलिस मुख्यालय एडीजी जेएस गंगवार ने प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए कहा कि अलग अलग जिलों में अब तक चौहत्तर एफआईआर दर्ज हुई है। पूरे मामले में आर्थिक अपराध इकाई ने टेक ओवर कर लिया है। ईओयू मामले की जाँच कर रही है। वहीं इस मामले में गिरफ्तार बिहार पुलिस के जवान कमलेश को ईओयू पूछताछ के लिए रिमांड पर ले सकती है। नालंदा के रहने वाले सिपाही कमलेश को कंकड़बाग पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। साथ ही ईओयू पूरे प्रकरण में सबूतों के आधार पर अलग से भी एफआईआर दर्ज कर सकती है। बिहटा में जल्द होगी बिहटा एयरपोर्ट का सपना साकार, मिली 134 एकड़ जमीन। राजधानी पटना के बिहटा में एयरपोर्ट के लिए कुल 134 एकड़ भूमि का अधिग्रहण कर लिया गया है। जिला प्रशासन ने पहले चरण में 126 एकड़ जमीन एयरपोर्ट अथॉरिटी को सौंप दी है। बाकी के 8 एकड़ को सौंपने की प्रक्रिया चल रही है। 134 एकड़ जमीन मिलने के साथ ही एयरपोर्ट के टर्मिनल बिल्डिंग बनाने की कवायद शुरू हो गई है। अधिकारियों के मुताबिक निर्माण एजेंसी को चयनित करने का काम शुरू हो चुका है। भवन निर्माण के लिए जल्द ही निविदा निकाली जाएगी। दरअसल बिहटा में पिछले कुछ सालों से एयरपोर्ट के विस्तार की तैयारी चल रही है। भूमि अधिग्रहण का काम पूरा होने के बाद अब निर्माण कार्य शुरू होने से की उम्मीद है। जातीय गणना के डेटा पर रोक से एससी का इनकार, बिहार सरकार को नोटिस कर मांगा जवाब। बिहार में जाति आधारित गणना का रिपोर्ट जारी होने के अगले दिन ये मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया। तीन अक्टूबर को याचिकाकर्ता की ओर से सुप्रीम कोर्ट से जातीय आंकड़े जारी किए जाने के मामले में हस्तक्षेप की मांग की थी, जिसे कोर्ट ने स्वीकार कर लिया था। इस मामले में शुक्रवार यानी कल सुनवाई हुई। इसके बाद कोर्ट ने साफ तौर पर कहा कि हम इस मामले में विस्तृत सुनवाई करेंगे, हम सरकार को नीति बनाने से रोक नहीं सकते। हालांकि कास्ट सर्वे के दौरान लिए गए लोगों के निजी आंकड़े सरकार सार्वजनिक नहीं करे। इस पर मामले पर जनवरी में सुनवाई होगी।
बिहार सरकार शिक्षकों को दशहरे से पहले देगी बड़ा तोहफा, शिक्षा विभाग ने जारी किए अरबों रुपए। बिहार में त्योहारों से पहले शिक्षकों के लिए अच्छी खबर है। यहाँ के शिक्षकों के लिए विभागों ने अरबों रुपए की राशि जारी कर दिया है। बिहार के शिक्षकों और हेडमास्टर के लिए बड़ी खबर है। बता दें कि शिक्षा विभाग ने शिक्षकों को दशहरे से पहले इन्हें अरबों रुपए देने की तैयारी की है। इस साल बिहार में शिक्षकों के लिए दशहरा काफी अच्छा होने वाला है। दरअसल शिक्षा विभाग ने इस साल की दुर्गा पूजा से पहले शिक्षकों की सैलरी भुगतान का निर्देश जारी कर दिया है। इसके अलावा विभाग ने पंचायती राज संस्थाओं, नगर निकायों से जुड़े स्कूलों के टीचरों के लिए उत्क्रमित मिडिल स्कूलों के टीचरों व प्रिंसिपलों के सितंबर में दिए जाने वाले वेतन के पूरे 713 करोड़ रुपए की मंजूरी दे दी है। बिहार बोर्ड का नया फरमान 2025 में ऐसे छात्र नहीं दे पाएंगे दसवीं बारहवीं की परीक्षा। बता दें कि बिहार बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर ने घोषणा की है कि 2025 से दसवीं और बारहवीं कक्षा के पढ़ने वाले छात्रों के लिए कुल पिछहत्तर प्रतिशत उपस्थिति अनिवार्य कर दी गई है। जिसकी उपस्थिति पिछहत्तर प्रतिशत से कम होगी उन्हें मैट्रिक में प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी। बोर्ड अध्यक्ष किशोर ने कहा कि बीएसईबी ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। इसकी जानकारी स्कूल को पहले ही दे दी जाएगी। बिहार बोर्ड ने बोर्ड परीक्षा 2024 के लिए उपस्थिति नियमों की भी घोषणा की है। इसके तहत बोर्ड ने कक्षा नौ से बारह तक पिछहत्तर प्रतिशत उपस्थिति अनिवार्य कर दी है। इस नियम के अनुसार जिनकी उपस्थिति पिछहत्तर प्रतिशत नहीं होगी उन्हें अगले वर्ष बोर्ड परीक्षा में शामिल होने की अनुमति नहीं दी जाएगी। तेरह पुरुष हॉकी टीम ने नौ साल बाद जीता गोल्ड, सात्विक चिराग ने फाइनल में बनाई जगह। नौवें उन्नीसवें एशियन गेम्स में तेरहवें दिन भारत को पुरुष हॉकी टीम ने पहला गोल्ड दिलाया है। भारत ने फाइनल में जापान को पाँच एक से हराकर स्वर्ण पदक जीता और पेरिस ओलंपिक के लिए टिकट कटाया। कप्तान हरमनप्रीत सिंह के दो गोल की मदद से भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने गत चैंपियन जापान को एक तरफा फाइनल में पाँच दस पाँच एक से हराकर नौ साल बाद एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक पदक जीता और पेरिस ओलंपिक के लिए भी क्वालिफाई कर लिया। नड्डा के बाद राकेश टिकैत का तीन दिवसीय बिहार दौरा, आरजेडी विधायक के इलाके में किसानों की सभा को करेंगे संबोधित। देश में जैसे जैसे लोकसभा चुनाव का समय नजदीक आ रहा है, वैसे वैसे तमाम राजनीतिक दल के नेता अपनी चुनावी रणनीति को अगली जामा पहनाने में जुट गई है। एक तरफ बिहार के मुख्य विपक्षी पार्टी बीजेपी केंद्र के नेताओं को बुलाकर पटना में बड़ा सम्मेलन कर रही है, तो दूसरी तरफ बात करें महागठबंधन की, तो वहां की सरकार दुर्गा पूजा के बाद चुनाव प्रचार में जुटने की बात कह रहे हैं। इस बीच अब जो जानकारी निकलकर सामने आई है उसके मुताबिक किसान नेता राकेश टिकैत भी तीन दिवसीय बिहार दौरे पर आ रहे हैं। मिली जानकारी के अनुसार बिहार सरकार जल्द ही चौथा कृषि रोड मैप लाने वाली है। इसका उद्घाटन 18 अक्टूबर को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू करेगी। वहीं इससे पहले किसानों के नेता राकेश टिकैत तीन दिवसीय दौरे पर बिहार आ रहे हैं। इस बीच राकेश टिकैत सात अक्टूबर को आरजेडी के विधायक और पूर्व कृषि मंत्री सुधाकर सिंह के क्षेत्र रामगढ़ के सिसौढ़ा और रोहतास के मलियाबाग में किसानों की सभा को संबोधित करेंगे। आठ को कैमूर के भभुआ में उनका कार्यक्रम है। मसोई में टिकैत किसानों की बैठक को संबोधित करेंगे। इसके बाद 9 अक्टूबर को औरंगाबाद के गांधी मैदान में टिकैत की सभा होगी। दुर्गा पूजा में रेलवे यात्रियों को राहत, समस्तीपुर के रास्ते चलेगी बरौनी जसवंतपुर पूजा स्पेशल ट्रेन दोपहर दो बज के पच्चीस मिनट पर पहुंचे। समस्तीपुर में दुर्गा पूजा के दौरान होने वाली आर्थिक अतिरिक्त भीड़ को देखते हुए रेलवे प्रशासन ने समस्तीपुर के रास्ते बरौनी जसवंतपुर पूजा स्पेशल ट्रेन चलाने का फैसला लिया है। इस ट्रेन के परिचालन इस रूट पर सफर करने वाले यात्रियों को सहूलियत होगी। ये ट्रेन सात अक्टूबर से शुरू होकर नौ दिसंबर तक चलेगी। रेलवे के मुख्य सूचना पदाधिकारी वीरेंद्र कुमार ने बताया कि दुर्गा पूजा के दौरान होने वाली भीड़ नियंत्रण के लिए ट्रेन चलाने का फैसला लिया गया है। एक जीरो पाँच दो एक पाँच और जीरो पाँच दो एक छः Barauni Yesvantpur Barauni express special train Barauni से सात दस दो हज़ार तेईस से नौ बारह दो हज़ार तेईस तक सप्ताह के प्रत्येक शनिवार को चलेगी, जबकि यह ट्रेन यशवंतपुर से दस दस दो हज़ार तेईस से बारह बारह दो हज़ार तेईस तक सप्ताह के प्रत्येक मंगलवार को चलेगी। बिहार में त्योहारों के दौरान होगी निर्बाध एवं सुरक्षित बिजली आपूर्ति। बिहार में त्योहारों के दौरान निर्बाध एवं सुरक्षित बिजली आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए विद्युत विभाग विशेष तैयारियां कर रहा है। ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव सह बीएसपीसीएल के सीएमडी संजीव हंस के अनुसार दुर्गा पूजा, दीपावली व आस्था के महापर्व छठ के दौरान निर्बाध एवं सुरक्षित बिजली आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए विभाग तत्पर एवं तैयार है। त्योहारों के दौरान बिजली आपूर्ति में किसी तरह की बाधा न हो, इसके लिए विभाग ने काफी पहले से तैयारियां शुरू कर दी थी। नवरात्रि से पहले सभी खराब ट्रांसफार्मरों को बदलने का निर्देश है। त्योहार के दौरान अचानक लोड बढ़ने से ट्रांसफार्मर जलने या खराब होने की स्थिति में उसके साथ स्थान पर ज़्यादा क्षमता वाले ट्रांसफार्मर अविलंब लगाने की भी तैयारी की गई। इसके लिए ट्रांसफार्मर ऑयल, ट्रांसफार्मर ढोने वाली ट्रॉली सहित सभी जरूरी सामग्रियों की व्यवस्था कर ली गई है। बिहार में अब मौसमी बीमारों बीमारियों का पूर्वानुमान जारी होगा। मौसम विज्ञान केंद्र पटना और एम्स पटना के संयुक्त पहल पर राज्य में मौसम जनित बीमारियों से बचाव के लिए एक विशेष पूर्वानुमान जारी होगा। दोनों संस्थानों के द्वारा राज्य सरकार के सहयोग से एक संयुक्त विशेष बुलेटिन जारी किया जाएगा। इस बुलेटिन में बताया जाएगा कि किस इलाके में किस समय में डेंगू, मलेरिया और एईएस जैसे बीमारियों का विस्फोटक प्रसार हो सकता है, यानी कि इसके अंत अति प्रसार से पूर्व ही अनुमान किया जा सकेगा। राज्य सरकार के सहयोग से इन बीमारियों के प्रसार से एक हफ्ते पूर्व एक संयुक्त एडवाइजरी जारी की जाएगी। अगर अगले एक दो हफ्ते में ही इस बाबत एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर की तैयारी है। गौरतलब है कि राज्य के में एईएस और डेंगू जैसी बीमारी मौसमी बीमारी का प्रकोप हाल के वर्षों में बढ़ा है।
बिहार दौरे पर आ रहे अमित शाह इस जिले में करेंगे बड़ी रैली। मिशन 2024 को लेकर बीजेपी अपनी तैयारी में जुटी हुई है। बीजेपी का मुख्य फोकस बिहार को लेकर है। ऐसे में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह लगातार बिहार दौरे पर आ रहे हैं। अब खबर आ रही है कि शाह जल्द ही एक बार फिर बिहार दौरे पर आने वाले। इस बार अमित शाह मुजफ्फरपुर आ रहे हैं, जहां वे एक बड़ी रैली को संबोधित करेंगे। दरअसल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के अचानक पाला बदलने के बाद बिहार में महागठबंधन की सरकार बनी। बिहार में बीजेपी के सत्ता से बेदखल होने के बाद से ही अमित शाह लगातार बिहार दौरे पर आ रहे हैं। बीते 16 सितंबर को ही अमित शाह मधुबनी के झंझारपुर पहुंचे थे और लालू तेजस्वी के साथ साथ उन्होंने आरजेडी पर जोरदार हमला बोला था। शाह ने नीतीश कुमार को सचेत करते हुए कहा था कि तेल और पानी का मिलन कभी नहीं हो सकता है। आरजेडी की तुलना तेल से करते हुए शाह ने कहा था, तेल अगर पानी मिल जाए तो उसे गंदा कर देता है। बिहार में इस तारीख से बंद होने होंगे मैनुअल चालान, पुलिसकर्मियों के लिए बड़ा वार्न कैमरा वाली वर्दी पहनना अनिवार्य। बिहार के 10 और जिलों में मैनुअल चालान बंद कर दिया गया है। वर्तमान में पटना समेत 22 जिलों में हैंड लेन डिवाइस से ई चालान काटा जा रहा है। या, यातायात के अपर मुख्य महानिदेशक सुधांशु कुमार ने बताया कि 30 नवंबर तक शेष 18 पुलिस जिलों में भी मैनुअल चालान बंद कर ई चालान काटने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। एडीजी ने बताया कि जुलाई माह में पहले चरण में एक दर्जन जिलों पटना, गया, मुजफ्फरपुर, भागलपुर, आरा, छपरा, बिहार शरीफ, दरभंगा, मुंगेर, बेगूसराय, पूर्णिया और कटिहार में मैनुअल चालान बंद कर दिया गया था। इसके बाद 810 एचएचडी का विवरण वितरण किया गया था, जिससे ई चालान काटा जाता है। दूसरे चरण में नवगछिया, मोतिहारी, बक्सर, मधुबनी, रोहतास, वैशाली, समस्तीपुर, सिवान, नवादा और बेतिया में भी मैनुअल चालान बंद कर ई चालान काटा जा रहा है। पटना और मुजफ्फरपुर देश के तीन सबसे प्रदूषित शहरों में शामिल। बिहार की राजधानी पटना और मुजफ्फरपुर देश के तीन सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहरों में शामिल है। तमाम प्रयासों के बावजूद देश के 10 सर्वाधिक प्रदूषित शहरों में दिल्ली अब भी शीर्ष पर बना हुआ है। ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार देश का दूसरा सर्वाधिक प्रदूषित शहर पटना दर्ज किया गया है। वहीं तीसरे नंबर पर बिहार का ही मुजफ्फरपुर है।